हम अपने शब्दों के अंदर विचारधारा के आधा विरूत करें तक्तियां नारे बाजी करना बेल में आकर आसन के नजदीक आना ये सदन की गरिमा के अन्पुर नहीं है और देश की जनता भी इसको पसंद नी करती इसलिए हम सब देश की प्रतिष्टा को बढ़ाने के लिए लोगतंत को मजबूत करने के लिए और व्यापक चर्चा समवात के साथ देश की जनता का कल्यान कर सके अंतिम वेक्ति के जीवन में परिवर्तन लाज सके लोगस्वाब में 13 दिसंबर 2023 को जो दुरुग्वान पुन और हम सब के लिए चिंता जनक घटना गठी है निश्चित रूप से पूरे सदन में इस पर गहरी चिंता व्यक्त की थी और इस घटना को सामविक रूप से भी हमने चिंता व्यक्ति भी की थी और भईश में घटना न घटे इसके लिए भी कारे योजना बनाने की योजना बनाए थी उसी दिन मैंने इस विशे पर सभी नेताओं के साथ विचार विमर्ष किया था और कैसे हम संसत की सुरक्षा वैस्ता को मजभूत कर सकते हैं उसके लिए हमारे सभी दलों के नेताओं ने बहुत ही महत्पूर्ण सुजाव दिये थे और मेरी कोशिश है कि उनकुष सुझाव में से कुछ में अमल हुआ है कुछ में आपके साथ बेढ़ कर और हम अमल करेंगे और इस घटना की एक उच्चिस्तरी जाच हो इसकी भी हमने योजना बनाई और इसकी जाच कमिटी बनाई और इसकी जाच शुरू होगी है पारल्लेमेंट इस तर प्र भी इसकी लिए एक हाई पाँर कमिटी बनाई है जो संसत परिसे में सुरक्षा के भीहिन पहलों की समिक्षा करेगी और किस तरहीके से हम संसत की सुरक्षा को बेतर कर सकते हैं इसके लिए आप सब के सुझाओं पर एक टोस्ट कारियोजना भी बनाएंगे ताकि हम भहिश में किसी भी घटना का कोई घटना न कठे उसके लिए हमारी सुरक्षा वैस्ता व्यापक हो और सब के सयोग से हो आप सभी भलिवाती आउगत है कि हमारे सदन में पूर में भी ऐसी घटनाएं कई बार हो चुकी है सदन के अंदर आगंतुक और पिस्तल लाने वाली नारे बाजे वाली और दर्शक में कूदने वाली परचे फेटने वाली घटनाएं पूर में हुई थी लेकिन उन सब घटनाओं पर भी मानने सदशों ने विशेष रूप से सामित्या से काम किया था इस सदन में इस प्रेफेट में जैसी घटना भी हुई लेकिन हम सब ने ऐसी घटनाओं की रोध में एक स्वर में एक साथ मिलका धड़ संक्र दिया था आप सभी बली बाती पचिते हैं कि संसत की सुरक्षा का सेतुदिकार संसत सचवाले के अंतरगत आता है इसलिए शुरक्षा के विशे में जो भी कार्योजना बनाएगी वो संसत बनाएगी आप से विचार इमश्च करके बनाएंगे और टोस कार्योजना बनाएंगे पुर में भी ऐसी जब घटना घटी थी जब ततकालिन अद्यक्षों नहीं उस पर संघ्यान लिया था और उस घटना पर कारवाई की थी यह दुर्भागयपुन है कि हम इस घटनाओं को लेकर कुछ राजनिती कर रहे हैं यह किसी भी तरह की राजनिती करने वाली घटना नहीं है और इस घटना से कभी भी निलंबन जो मानिय सद्श्वा उस घटना से समझ भी नहीं है ये घटना अलग है और निलंबन का समझ केवल संसत की गरिमा बनी रहे उसकी प्रतिस्टा बनी रहे ये सब की हमारी जिम्नेदारी है मुझे दुख है मैं कभी किसी मानिय सद्श्वा का निलंबन नहीं करना चाहता मुझे बहुत व्यक्तिगत प्रिड़ा भी होती है कि जो मेरे मानिय सद्श्वा है उनका निलंबन करूं लेकिन संसत की मरियादा बनाये रखना संसत की गरिमा बनाये रखना हम सब की जिम्मेद के नेताओं से चर्चा भी की थी कि हम तक्ति लेकर नहीं आएंगे सदन की उच्छ पटी की गरिमा मर्यादा को बनाएक रखेंगे और किसी तरीके से हंगा मानी करेंगे देश की जनता भी ऐसे आचन को कत्त पसंद नहीं करती है इसलिए मेरा आप से आग रहा है कि हम सब इस साथ कि ऐसी घटना नगटे और सदन के अंदर भी गरिमा बनी रहे मर्यादा बनी रहे यह हम सब की जिम्मेदारी है और इसलिए वह इसमें सदन की गरिमा सवर पनी है लोग सभा अद्देश के रूप में मेरा सदयों यह प्रियास्ता है कि सदन में सार्थ चर्चाओ सकारत चर्चा हो समती असमती हमारी लोगतंत की विशेषता है लेकिन असमती सकारत मगो और भिरोध भी हो तो हम अपने शब्दों के अंदर विचारधारा के आधा भिरोध करें तक्तियां नारे बाजी करना बेल में आकर आसन के नजदीक आना यह सदन की गरिमा के अन्कुर नह और लोगतंत को मजबूत करने के लिए और व्यापक्ष चर्चा सवाद के सब्सक्राइब देश की जनता का कलियान कर सके अंतीम वेक्ति के जीवन में परिवर्तन ला सके है इसके लिए मैं आपका सयोक चाहता हूं मैं चाहता हूँ इस सदन में जो इसकी गरिबा रही है बड़ी बड़ी घटनाओं पर सार तक चर्चा हुई सवाद हुआ है मैं आपसे ये निवेदन करना चाहता हूँ राश्ट के इत में अपने करते और निभाने के लिए निष्टा रूप से मुझे सयोग करेंगे पुर म में सबको भोलने का अधिकार है लेकिन ये तक्टिया लेकर आना ये उचित नहीं है और देश की जंता भी इसको पसंदनी करती मैं आप से पेश्या करता हूँ कि आप सब सदन का सयोग करेंगे प्रश्ट काल को चलने देंगे प्रश्ट काल के बाद आप कोई विशियह हो तो मुस्से चर्चा करें मैं आपकी हर समश्याओं का समधान का रस्ता निकान हुआ मानने सदश ये ये सदन आपका है पूर में भी जब कभी सदन में घटना है घटी है तो ये शेत्युदिकार संसद सचेवाले काता है मैंने पूर में भी कहा था अध्येश होने के नाते मेरी जिम्मेदारी है कि सदन में सभी माने सदश्यों की सुरक्षा बनी रहे और इसके लिए आप से बेट करिए समिक्षा करेंगे जो सुरक्षा के व्यापजिंद्याम है और व्यापजिंद्याम करेंगे जहां सरकार का सयोग लेना हुआ सरकार का सयोग भी लेंगे लेकिन सेत्युदिकार हमेशा संसद का रेना चीए आप भी इस मत के होंगे और इसलिए जो कुछ भी जिम्मेदारी है वो मेरी है संसच सचवाले की है आपके हर चिंता का समाधान अब निकालेंगे माने सदर्शे प्रिज आसन पे विराजे हैं मैं आपकी चिंताओं को समझता हूँ लेकि चिंता सब की है जोशी जी बोलना चाहता है माने सदर्शे गन मुझे सबा को सुटित करना है कि राजस्तान के नागोर संसदी निर्वाचन सेश से निर्वाचे सी हनुमान बेनिवाल ने लोग सबा के अपनी सदर्शे त्याकपत दे दिया है मैंने 15 दिसंबर 2023 से उनके त्याकपत को स्विकार कर लिया है आप बोलना चाहते हैं जोशी जी सर मैं इतना ही बोलना चाहता हूं सर तो जो बीएसी में निर्मे हुआता सर्वसम्मति से स्विकृति हुआता कि सदर में हम प्लेकार्ट नहीं लाएंगे इसमें तो आपने जब निवेजन किया कोई भी इसका विरोध ने किया सब में सर्वसम्मति से सभी पार्टिया स्विकृति दिया था कि हम तट्टिया फ्लेकार्ट अंदर नहीं लाएंगे इसलिए मैं निवेजन करता हूं इसलिए चर्चा करना चाहिए बहुत महत्वपूर्ण बिल भी है वो भी कुछ विशे उटाते तो हम सब के चर्चा के लिए तयार है सर तो इस तरीके से हंगामा खड़ा करना जब आप इतने बार-बार निवेजन कर रहे है आपने सब एंपी इसको लेटर लिका है जो कु लिका है इसलिए मैं हाथ जोड़के प्रार्तना करता हूं एक जो लेकार लाए है इसको विद्वा करके क्योंकि बहुत पूर्ण चर्चा है चर्चा के लिए सदन इसलिए हम सदन में चर्चा चलाना चाहते है प्रश्टकाल चलाना चाहते है और प्राक्टिकली मैंने फिर ज़िया नहीं लाएंगे उसको स्विकर्ति दिया है इसको पालन करते हुए सदन चलाने के अब बड़े मन करके कर दो चला यह यह अधिर अमर सिंग जी माने मंत्री जी कि माने प्टल पर रखा गया है अमर सिंग जी कि इस नमबर 202 श्री एस मुनश्यामी माने मंत्री जी कुश्यान नमबर 203 डाक्टर जैंद कुमार रहा है अधिर जैंद कुमार रहा है अधिया माने मंत्री जी सब क्वेश्चन नमबर 203 क्वेश्चन नमबर 203 माने सब्सक्राइब जी को दिटेस्ट मुझे मिला है लेकिन सब्सक्राइब लेकिसा मेरा कुछ मेरा च्छेट्रों में कोई साड़ा स्कूल है जहां पर केंदियों वीद्धालों में पर्मानेंट प्रिंसिपल नहीं है तो यह मेरा अग्रोव है आपके पास मुंचिनी के पैस तो इसकोब ही Pers시ald Bom For अध्याच्छा महोगे आधने सदेश्य जी ने अपने कंसुंशी में और उस्प्टाई रूप में प्रिस्काल कथा अन्य प्रध्यापपों की नियुक्ती की बारे में काहा है इन दुन में सेंट्रल स्कुल में बहुत सारे रिकुर्मेंट हुआ है आने वाले एक दो महने में इसकी सारे शिंतरल स्कुल में यह सारे रिक जपत्य भर दिये जाएंगे मानिस्टेश्य गनमें पुना अग्राए करता हूँ आप शबने काथा तक्तिया लेकर नहीं आएंगे तक्तिया लेकर आएंगे तो मैं सदन की कारवाई नहीं शुरू करूंगा लेकिन आप तक्तिया लेकर आ रहे हैं मर्यादा तोड़ रहे हैं सदन की मर्यादाओं को मत तोड़ें सदन जबी चलेगा जब तक्तिया लेकर नहीं आएंगे मैं पुना आप से आगरे करता हूँ आपका खुद का निन्डे सामुई निन्डे आपने कहा था सदन की मर्यादा को बना रखेंगे तक्तिया लेकर नहीं आएंगे नो सदन की कारवाएं आज बारा वजे तक लिए स्टिकी की जाती है